यह थ्दा बोलने में घबलाएरा है कभी केमरे के सामने नहीं आता है तो देखिए त्रऊ साम को झामम कर निकले हैं खेटों के तरफ अपने चैट के तरफ बहूमने के थितर जूरी घःता रहा है लिए य debating भाग रहा है फिल्क भाग रहा है रुचा अच्छे तरीके से दस पूसब मार लिया लौकुस का पता नहीं तो अच्छा सड़क है बिलकुल हम लोग अच्छे सड़क से जा रहे हैं अब हम आगे हैं में रोड पे यह में रोड है बहुत यह सांदार मौसम बना हुआ है जाड़ियां है बड़ी बड़ी जाड़ी अभी मैं आपको अपना खे दिखाता हूं एक और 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 आज टीचर डे भी है तो हम सुभम से आनेंगे कि इसके स्कूल में आज क्या था सिधा पक्के सड़क पर आ गया हैं वहां सलके हैं आ दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस नय ब्लॉग में आज हम तीन लोग हैं और साम को निकले हैं खेतों की तरफ अपने खेत की तरफ घूमने की तरफ और यह सुभम है जो अभी पांच रुपे की नमकिन खरिद कर लाया है और उसके पीछे आप लोकुस को देख सकते है यह दोनों मेरे साथ हमें सारत हैं बीच में सुभम को जानते हैं यह मेरा कैमरा मैन है वीडियो जब सूट होता है यही बनाता है अभी हम जा रहे हैं त्वासा साम को अपना खेत देखने काफी दिन सम लोग सोच रहते हैं कि हम साम को निकलेंगे लेकिन वह नहीं पा रहा तो आज हम तीनों एक साथ मिलें तो प्लान बनाया और हम निकल पड़ें आप मेरे राइट साइड पर देख सकते हैं यह यह थाना बन रहा है यह थाना अभी हमारे गाउं में बन रहा है इसका काम चल रहा है चार साल हो गया है तो चलिए हम आपको आज अपना खेत दिखा हैं और हम लोग वर्काउट पहले करते थे वह भी दिखाता हूं तो वीडियो में पूरा लास तक बने रहेगा वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है थाने का पीछे से अपना जारा देख सकते हैं पीछे का कितना सांदार बन चुका है और आगे अभी काम च चलके होगा और बहुत अच्छा महौल बनेगा तो दोस्तों हम अपने खेट के पास काफी पास आ गया है और यह देखी यहां पर यह बना था यह मुर्गी फार्म कुछ कारण वस यह चालू नहीं हुआ क्योंकि पास में आपको दिखाया था थाना बन रहा है अपने वीड कि अदर ँब इसके जो यह टावर दिखर है उसके जस्त इधर ही फांके जस्त बगल में में घरयए उन्ध्य पनी भणा हुआ हैका यह दान Gusti । आपको मैं दूर सह कर रहा हूं और मौसम तो आप सवीए नहीं है चलिए एक और आगे भी मुर्गी फॉर्म है वह भी मैं आपको दिखाता हूं कि कच्चा सड़क है बिल्कुल हम लोग कच्चे सड़क से जा रहे हैं वर्सात का लुई थी रात में तो थोड़ा बहुत गीला हुआ है काफी हारा लग रहा है क्योंकि यह मौसम में बर्सात क चारों तरफ आप देख सकते हैं खेतों के साइड यह पूरी बिल्कुल हरियाली आपको दिखेगी और आसमान में बादल है तो बहुत यह सांदार मौसम बना हुआ है मैं आपको दिखाता हूं इधर इस साइड में मुर्गी फॉर्म है जो पहले चलता था आप देख सकते ह अर्तिक फ्रों से सुना पड़ा हुआ है और आपको दिखाता हूँ चारों तरफ ड़ग में पानी तो के बिल्कुल है ज़ाड़िया बड़ी बड़ी ज़ाड़ी यह और देखिए यह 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 इसका में गेट है इसके में गेट से अंदर जाते हैं यह चलता था काफी अच्छा था आप यह बंद पड़ा हुआ है चारों तरफ आप देख सकते हैं अगर दरवाजा खुलता तो मैं अंदर से भी आपको दिखा देता है लेकिन बाहर इसके आज आज हम साम को कफी इंज्वाय कर रहें क्यूंकि काफी दिनो बाद हम खेतों के साइड है अब ही मैं आपको अपना खेत दिखाता हूं एक और जो आगे हम दिखाएंगे तो आज 5 सितंबर है और एक टीचर देवी है तो हम सुभर से आनेगे कि इसके स्कूल में आज क्या था तो बताओ अच्छा टीचर डे इन्होंने मनाया तो आई एक बार और अम इसे जानते हैं कि इसके आज टीचर डे पर स्कूल में क्या कैसा क्या फ्रंक्शन हुआ यह बता है आज बहुत बढ़िया और तो हम कच्चे सड़क से अब सिधा पक्के शड़क पर आ गया है जो हमारे चौराय के साइड जाता है यह जस्ट इस साइड में नहार है बहुत बड़ी जाड़िया है तो आप नहीं देख पाएंगे और इस साइड बिल्कुल साफ है यह खेत है आप हम वहाँ सलके आए हैं आप वहाँ दूर देख सकते हैं उस राश्टे से हमोगे इधर से यूँ करके तर से आया है और यह देखिए यह मरा यह यह खेत है यहां से आप देख सकते हैं यह वाला मेरा खेत है आज यह बहुत दिनों बाद में आया उपने खेत में चलिए मैं और पास से दिखाता हूं कैसे अब आप यहां से देख सकते हैं यहां से मैं आपको दिखाता हूं आप दूर दूर देख सकते हैं वह वह थाना है हम उसी राश्टे से होते हुए ऐसे आया है और यहां यह मेरा खेत है आप मैं और आपको दिखाता हूं कहां आपको यह यह ब्लैक सा दिख रहा होगा वहां से लेके और यहां मैं खड़ा हूँ यहां तक मेरा खेत है वहां से स्टार्ट हुआ और मैं आपको दिखाता हूँ यह कहां तक इंड होता है है हमार इस तो देखिए वहां से स्टार्ट वह था और यहां पर यहीं स्का इंड या ऩाँ आपसे आपसे अधा दिख रहा यह पूरा सिधा इसी दर मेरा खेथ हैं पूरा है और वह दूर तक वहां दूर तक आपको और ड्रक साइब ले लेता है तो चैलेंज अब स्टार्ट कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तो सुबहुत अच्छे तरीके से दस पुसब मार लिया लौकुष का पता नहीं कितना तुमने नौ मारा यह दस तो दोस्तों आज हम आया है गाउं से बाहर अपने खेट पे तो आज मैं अच्छा मौसम है और आप हरी आली बेख सकते हैं बहुत अच्छी है तो कुछ करने का मन हो रहा है तो मैं पूसब अभी आपने देखा लोकुस और सुबह ने चैलेंग लगा थे तो अब मैं कुछ आपकर करके दिखाता हूं तो आप साहाई डिश्टान होगा रहा है तो अब यह मैं करता हूं तो मैंने भी आज पूसब लगा लिया और हैंडिस्टेंड भी कर लिया कभी मज़ा आया बाहर आज करके तो दोस्तों जिस नहर की मैं बात कर रहा था वह आप देख सकते हैं यहां पर मैं खड़ा हूं और यह वो नहर है आप माज की यह नहर बार है उधर उसाड़ भी पा राउंड देख रहे हैं यह इस पर हम लोग किर्केट खेलते थे अभी बरसाद के मौसम में पुरा जाड़ी आ गई है चारी तरफ घास फूस है और पहले हम लोग किर्केट खेलते थे अब मैं आपको पास से नहीं दिखा सकता क्योंकि हमें उस रास्ते से जाना पड़ेग किर्केट खेलते थे इसे में पुरा घास जम्ड़ते चुका है अब हम आगए में रोड पे यह में रोड जोड़ता है यहां पर तीन रूड आपको दिखेंगे यहांसे लोग आकर आते जाते रहते हैं इस सारी है अब यह बेट करें दोनों मेरे जूरी खा रहे हैं यह बाग रहा है रूगँह जाए दोस्तों अम रास्ते में हैं अब अंधेर नहीं होने वाला है कुछ समय में हम घर पहुंचेंगे तब तक अंधेरा हो जाएगा तो बस विडियो आज का व्लोग यह था आप लोग कमेंट करके जोरू बताएगा कि ब्लॉग कैसा लगा क्योंकि यह हमारा फर्स्ट आउट्डोर ब्लॉग था खेत के लिए अपने बारे में और हम लोगा साम को निकले थे इसी के लिए तो सुभम तुम कुछ कहना चाहोगे बहुत अच्छा लगएगा यह के पूरा फिटनेस और जो भी स्ट्रेचिंग और रहा कि जो भी वीडियो है आप देख सकते हैं तो मिलते हैं आगले नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए शुक्री बाई बाई